Hello students, good morning. Class six Hindi second व्याकरण थर्टीन चैप्टर सेकंड लेक्चर। बेटा संबंध बोधक और समुच्चय बोधक आप पढ़ चुके हो, अब पढ़िए विस्मय बोधक। विस्मय बोधक बेटा क्या होता है? जो शब्द मन के भाव, विस्मय, आश्चर्य, शोक, घृणा, प्रशंसा, प्रसन्नता आदि के भाव प्रकट करते हैं उन्हें हम विस्मय बोधक शब्द कहते हैं। जैसे वाह मोर कितना सुंदर पक्षी है, तो इसमें हम आश्चर्यचकित होते, वाह अरे मोर कितना विस्मय बोधक चिन्ह। शाबाश, परीक्षा में क्या अंक आए हैं, यहाँ पे हम शाबाशी दे रहे हैं, खुश हो रहे हैं। हाय स्वाइन फ्लू में कितने परिवार उजड़ गए। अरे तुम कब आए, हम इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहे, तुम कब आए। छी कितनी दुर्गंध है, ये घृणा के भाव आ रहे हैं। ठीक है बेटा, तो शोक, घृणा और प्रशंसा, ये सारे भाव इसमें आए हुए हैं। जैसे उपयुक्त वाक्य में वाह, शाबाश, हाय, अरे और छी पद विभिन्न मनोभावों को बेटा व्यक्त कर रहे हैं। तो ये सभी क्या हैं, ये विस्मय बोधक चिन्ह के अंतर्गत सारे आते हैं, विस्मय बोधक अव्यय हैं। विस्मय बोधक की विशेषताएं, इनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से बिल्कुल नहीं होता है। ये प्रायः वाक्य के शुरुआत में ही आते हैं और इनके द्वारा भावों की तीव्रता प्रकट की जाती है और वाक्य में इनके बाद विस्मय बोधक चिन्ह लगाया जाता है। ये कौन सा चिन्ह है बेटा? विस्मय बोधक चिन्ह है। अब विस्मय बोधक भाव और शब्द, जैसे विस्मय, आश्चर्य, शोक, पीड़ा, प्रशंसा, प्रोत्साहन, उत्साह, प्रसन्नता, क्रोध, घृणा, भय, चेतावनी, इच्छा, अनुमोदन, संबोधन, ओ, ये क्या है? ओहो, क्या, अरे, अहो है। अब शोक पीड़ा में हाय, उफ, आह, त्राई त्राई। प्र-, प्रशंसा, प्रोत्साहन में हम क्या? शाबाश, वाह, बहुत सुंदर। उत्साह, वाह, आह, धन्य धन्य। क्रोध, अरे चुप, घृणा, छी छी, धत, ओफ, धिक। चेतावनी, भय, हाय बाप रे। चेतावनी, सावधान, खबरदार, बचो। इच्छा, काश, हाय। अनुमोदन, अच्छा, हाँ। संबोधन, अजी, हे, अरे। अब बेटा आपका ये लेक्चर फिनिश हुआ, आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। निम्नलिखित शब्दों में से संबंध बोधक इसमें से आपको चुनकर लिखना है। तो से बाहर क्या है? संबंध बोधक। के पास, के साथ और स्कूल के अंदर, के बाद, खुशी डर के मारे, नहर की ओर, नायक टोली के आगे। ठीक है, ये आपको बेटा बुक में ही फिल करना है और रिक्त स्थान भी आपको बुक में ही फिल करना है। शेर के बाद मेरी शोर के बाद मेरी पढ़ाई नहीं हो पाती, तो यहाँ के बाद फिल कीजिए और इसमें के पास फिल करना है। मेढक पानी के ऊपर चला गया। पत्र से पहले मुझे सूचना मिली। भोजन के बाद टहलना अच्छा होता है। बूढ़े दादाजी लाठी के बिना चलते हैं। ये भी आपको बुक में ही फिल करना है। अब समुच्चय बोधक शब्द क्या होते हैं बेटा? समुच्चय बोधक शब्द, इसके समुच्चय बोधक शब्द चुनकर आपको लिखना है। बस चल रही थी और यात्री सो रहे थे, यहाँ और अंडरलाइन कीजिए, वो यहाँ पे आपको लिखना है। ये आप अपनी चाहे नोटबुक में लिख लीजिए, सिर्फ इसमें समुच्चय बोधक लिखना है। ये या और इसमें तो, बल्कि, की, ताकि, इसलिए और तो हम, ठीक है। ये इसमें अंडरलाइन कीजिए, या चाहे तो आप अपनी नोटबुक में इधर समुच्चय बोधक डाल के होमवर्क में नोटबुक में लिख सकते हैं। अब इसमें बेटा उचित समुच्चय बोधक शब्द से आपको रिक्त स्थान भरना है। खुशी और निक्की मौसम का चार्ट बनाएंगी। ऋचा ने कहा चल तो शालिनी चल पड़ी। विवेक को राजीव के साथ जाना था परंतु नहीं गया। अनुज मूर्ख था जो अमर के साथ चला गया। विशाल परिश्रम करे करो अन्यथा फेल हो जाओगे। आज स्कूल देर से पहुंचे क्योंकि बस खराब थी। ये अच्छा गायक ही नहीं बल्कि अच्छा नर्तक भी है। अब इसमें विस्मय बोधक शब्दों से कीजिए रिक्त स्थान। इसमें बेटा ये भी आपको बुक में ही फिल करना, अरे अरे, अजी, हाय, चुप, वाह, छी छी, ठीक है। प्रशंसा, प्रोत्साहन, शोक, पीड़ा, ये सब आपको बुक में ही फिल करना है। अगला लेक्चर बेटा कल पढ़िएगा। Thank you class.